तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं one and only Bajaj finance के बारे में। और Bajaj finance के कल के दिन देखिए क्वार्टरली अपडेट आ चुके हैं, जिसको हम इस वीडियो में अच्छी तरीके से एनालाइज करने वाले हैं। और साथ ही साथ देखिए यहाँ पर तीन ब्रोकरेज फर्म्स के आपको मैं यहाँ पर रेटिंग बताने वाला हूँ, क्या यहाँ पर रेटिंग दी है, तीनों में से किसने यहाँ पर आउट परफॉर्म की रेटिंग दी है, किसने यहाँ पर सेल की रेटिंग दी है, विद रैशनल हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। और टेक्निकल चार्ट पे आप क्या यहाँ पर बाइंग लेवल नज़र आ रहे हैं, अभी हमको यहाँ पर क्या करना चाहिए, वेट एंड वॉच करना चाहिए या फिर हमें बाय करना चाहिए, क्या होनी चाहिए यहाँ पर रणनीति, इसके बारे में पूरा डिस्कशन करेंगे, तो वीडियो के साथ बने रहिए। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए अगर हम क्वार्टरली अपडेट्स की बात करें तो बहुत ही अमेजिंग यहाँ पर अपडेट्स हैं, काफ़ी अमेजिंग नंबर्स यहाँ पर पोस्ट किए हैं Bajaj finance ने एज ऑलवेज। कस्टमर फ्रेंचाइज की बात करें तो देखिए कस्टमर फ्रेंचाइज 60.33 यहाँ पर मिलियन हो चुकी है as compare to 50.5 million in 30 June 2021, as of 30 June 2021। तो अच्छी तरीके से यहाँ पर कस्टमर फ्रेंचाइज यहाँ पर ग्रो होती हुई नजर आई है। गजब का यहाँ पर कस्टमर एक्विजिशन कंपनी कर रही है, Bajaj finance यहाँ पर कर रही है। इससे पता यहाँ पर यह चलता है कि देखिए जो यहाँ पर फाइनेंशियल सेक्टर है वो अभी भी कितना अंडर पेनिट्रेशन है, अभी भी यहाँ पर कस्टमर फ्रेंचाइजी बहुत तेज़ी से यहाँ पर ग्रो हो रही है, नए कस्टमर से लगातार एक्वायर कर रहे हैं। And company recorded highest ever quarterly increase in its customer franchises of 2.7 million in Q1 FY23। New loan book अगर आप देखें तो यहाँ पर 7.44 मिलियन की हो चुकी है as compare to 4.6 million in Q1 FY22। तो यहाँ पर देखिए लोन बुक्स भी, लोन बुक भी काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से ग्रो हुई है। अ, अगर मैं यहाँ पर ट्रेडिशनल जो बैंक्स हैं उनकी बात करूँ तो उनके मुकाबले दोस्तों हमेशा से यहाँ पर लोन बुक Bajaj finance की हमेशा यहाँ पर अच्छी ग्रो होती हुई देखने को मिलती है। अगर आप देखिए एयूएम, तो एयूएम की ग्रोथ बहुत ही अमेजिंग है, 31% की हमको यहाँ पर एयूएम ग्रोथ देखने को मिल रही है। गजब की यहाँ पर कंपनी अपना एसेट अंडर मैनेजमेंट लगातार बढ़ाए जा रही है। लिक्विडिटी सरप्लस की बात करें तो यहाँ पर भी लिक्विडिटी पोजीशन काफ़ी स्ट्रॉन्ग नजर आती है Bajaj finance की। As always the company continues to remain well capitalised with capital adequacy ratio, यानी कि कैपिटल एडिक्वेसी रेशो 26.2% का है, बहुत ही गजब का है। यहाँ पर डिपॉजिट की अगर हम बात करें तो देखिए डिपॉजिट बुक यहाँ पर ग्रो हुई है 22%, अमेजिंग। अभी हमने थोड़े दिन पहले एचडीएफसी बैंक की बात करी थी, उसकी डिपॉजिट ग्रोथ यहाँ पर आई थिंक, अ, 19.5% के आसपास थी और एचडीएफसी बैंक का जो कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो है वो 18.5 या 8% के आसपास है। तो उसके मुकाबले हमेशा से Bajaj finance ने यहाँ पर काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रो किया है। अब यहाँ पर दोस्तों चले हम रेटिंग्स पर चलते हैं और देखते हैं उन्होंने यहाँ पर क्या बोला है, जो बड़े यहाँ पर ब्रोकरेज फर्म्स हैं उन्होंने क्या बोला। तो एमएस की अगर हम Bajaj finance की बात करें, उन्होंने यहाँ पर देखिए ओवरवेट की यहाँ पर रेटिंग दी है, 8000 के यहाँ पर टारगेट दिए हैं। क्या रैशनल दिया है? एयूएम ग्रोथ बहुत ज़बरदस्त हुई है, कस्टमर फ्रेंचाइज आप देखिए काफ़ी ज़बरदस्त ग्रो हुई है और यहाँ पर जो क्या ये कैपिटल टू रिस्क Weighted asset ratio. Basically दोस्तों ये जो है सी ए आर ही है, कैपिटल एडिक्वेसी रेशो ही है। तो अगर आप देखें तो यहाँ पर 26.2% से हमको ग्रो होती हुई देखने को मिली है। तो यहाँ पर आउट परफॉर्म रेटिंग दी है बर्नस्टीन ने। यहाँ पर देखिए अगेन बर्नस्टीन ने अभी यहाँ भी आउट परफॉर्म रेटिंग दी है, टारगेट दिए हैं इधर 9440 के। तो काफ़ी यहाँ पर गजब का आउट परफॉर्मेंस जो है यहाँ पर दिखा सकता है Bajaj finance. ये ऐसा नहीं है कि यहाँ पर अगले क्वार्टर दो क्वार्टर में हो जाएगा, लेकिन हाँ ये लॉन्ग टर्म के यहाँ पर आउट परफॉर्म इन्होंने मेंटेन किया है टारगेट। अगेन रीजन क्या है तो healthy performance driven by the strong B and S growth, core A U M grow 28% से ग्रो हुआ है, 6% quarter on quarter. Detailed updates about digital transformation and asset quality key to monitor. तो ये हमको पता चलेगा जब क्यू वन के यहाँ पर नंबर आएंगे, पूरे यहाँ पर जो है पूरा रिजल्ट यहाँ पर आएगा, तो यहाँ पर किस तरीके से डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन को लेकर यहाँ पर मैनेजमेंट के स्टेटमेंट्स रहते हैं, मैनेजमेंट के यहाँ पर क्या नोट्स रहते हैं, उस पर यहाँ पर काफ़ी फोकस रहने वाला है, क्योंकि अगेन एक फिनटेक प्ले है तो इसके हिसाब से इसको वैल्यूएशन भी मिल रही है, तो उस पर काफ़ी नज़र रहेगी। तो दो ने यहाँ पर आउट परफॉर्म दिया है। अब तीसरा सी एल एस ए की बात करें तो देखिए सी एल एस ए ने यहाँ पर सेल का रेटिंग यहाँ पर रखी है, 5000 के टारगेट यहाँ पर दे दिया और अभी ट्रेड कर रहा है आई थिंक ये करीब 5800 के आसपास। तो उन्होंने क्या बोला है, growth has slowed from pre Covid level. तो यहाँ पर पिछले साल अप्रैल जून में दोस्तों यहाँ पर बेसिकली लॉकडाउन था, जो है पीक कोविड था उस टाइम, तो उस टाइम की वजह से अभी अगर हम देखें तो लो बेस था, उस लो बेस की वजह से हमको नंबर्स काफ़ी यहाँ पर एलिवेटेड नजर आ रहे हैं, लेकिन स्टिल जो ग्रोथ है वो काफ़ी अच्छी है, जो कि हमने डी मार्ट में भी देखा था, हमने यहाँ पर H D F C bank में भी देखा, तो यहाँ पर स्टिल ग्रोथ अच्छी है अगर मैं कोविड को थोड़ा सा एक्सक्लूड भी कर दूँ तो। Q one is seasonably seasonally एक strong quarter for company and it use to grow ten percent quarter on quarter. A U M growth यहाँ पर काफ़ी अच्छी है, लेकिन अगेन तो इन्होंने यहाँ पर सेल की रेटिंग दी है। तो यहाँ पर दो ने आउट परफॉर्म दिया है, एक ने सेल दिया है। तो हमको क्या करना है, तो एक बार चलिए टेक्निकल चार्ट पे देख लेते हैं क्या सिचुएशन यहाँ पर नजर आ रही है। तो देखिए दोस्तों जो है ये अपने एक मेजर आप देख पा रहे हैं यहाँ पर एक मेजर रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट, ये तो बेसिकली इसका जो है मेजर एक आप कह सकते हैं कि सप्लाई डिमांड जोन है और उसी के आसपास ये स्टॉक अभी ट्रेड कर रहा है, 5800 के आसपास ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। तो एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस यहाँ पर क्रिएट हो रहा है इसके लिए। तो अगर आप ट्रेडर हैं तो मेरे ख्याल से आप इस, इस लेवल को एक बार क्रॉस करने दीजिए, जो ये लेवल है फाइव एट सेवन फोर का ये लेवल है, five eight seven five round off में आप बात कर सकते हैं। तो ये लेवल अगर आप क्रॉस करने दें, सस्टेन करने दें ब्रेकआउट के बाद, तो आप यहाँ पर पोजीशन बना सकते हैं। लेकिन अगर आप जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो मेरा ओपिनियन यही है कि दोस्तों Bajaj finance जो है गजब की है, कम जो है गजब का एक लार्जेस्ट एनबीएफसी है इंडियन स्पेस में। अगर इंडियन सेक्टर में हम फाइनेंशियल सेक्टर की बात करें, एनबीएफसी सेगमेंट की बात करें तो लार्जेस्ट है। जिस प्रकार का यहाँ पर अंडर पेनिट्रेशन अभी भी फाइनेंशियल जो सेक्टर है इंडिया की, ग्रोइंग इकोनॉमी है, तो उस हिसाब से मुझे लगता है यहाँ पर काफ़ी अच्छी ग्रोथ हो सकती है। जिस प्रकार कस्टमर फ्रेंचाइजी यहाँ पर ग्रो हो रही है, लोन बुक ग्रो हो रही है, तो यहाँ पर मेरे ख्याल से लॉन्ग टर्म के हिसाब से आपको धीरे धीरे इसको एक्यूमुलेट करना चाहिए। अभी भी thirty five, I think thirty five percent के आसपास ये जो है करेक्शन पे हमको देखने को मिल रहा है। तो करंट मार्केट प्राइस पे आप इसको बाय कर सकते हैं, लंबे समय का नजरिया रखिए। बस एक यहाँ पर कंसर्न रहता है Bajaj Finance के साथ हमेशा से, वो है इसके वैल्यूएशन। हालांकि अभी भी वैल्यूएशन अपने, अ, बात करें तो अपने ये प्राइस टू बुक वैल्यू के आसपास ही चल रहा है, जो इसका historical price to book value है उसी के आसपास ये हमको चलता हुआ देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर उस हिसाब से, अ, हिस्टोरिकल मीडियन के आसपास है। लेकिन अगेन एनबीएफसी की अगर बात करें तो उसके मुकाबले जो प्राइवेट सेक्टर बैंक्स हैं वो काफ़ी अच्छे नज़र आ रहे हैं वैल्यूएशन वाइज, तो हो सकता है वहाँ पर खरीदारी हो और यहाँ पर जो है थोड़ा सा हमको एक कंसोलिडेशन देखने को मिले, तो उस हिसाब से यहाँ पर आपको नज़रिया अपना रखना है। लेकिन अगेन लॉन्ग टर्म का नज़रिया तो मेरे ख्याल से कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऑपरेटिंग जो नंबर्स हैं वो काफ़ी लाजवाब हैं Bajaj Finance के। तो आई होप दोस्तों ये जो है इन्फॉर्मेशन आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कोई क्वेश्चन है, डाउट्स हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.